इतना बड़ा इतना बड़ा उपद्रव क्यों कर रहे हो? कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं हो गई? हमें तो नहीं लगता बहुत बड़ी बात हो गई। ये कानून के जरिए सुविधाएं मिल रही है, कुछ गलत तो नहीं हो रहा। गलत हो रहा होता तो हम भी बीजेपी छोड़ के आपके साथ खड़े हो जाते झंडा उठा के, लेकिन किसान असली तो है ही नहीं ना वहां पे। किसान तो सिर्फ कुछ लोगों को गुमराह कर दिया है इन उपद्रवियों ने, इन आंदोलनकारियों ने, जो khalistan जैसे लोग इसमें आए घुसे हुए हैं, chaduni जैसे लोग। chaduni खुद chaduni खुद राजनीति कर रहा है, खुद उसने चुनाव लड़ा हुआ है, आगे भी चुनाव का ऐलान कर चुका है। इनको राजनीति क्षेत्र में जब ये बढ़ नहीं सके, इनको कोई पूछता नहीं है, तब इन्होंने ये रास्ता अपनाया। लेकिन टारगेट आपको किया है, नुकसान आपको हो रहा है इसका। भोले भाले हमारे जो किसान हैं, जो हरियाणा के लोग हैं, वो इसका शिकार हो रहे हैं। आप आप लोग सोचो इस बारे में। आप सिर्फ उन्हीं लोगों की सुनते हो जो अच्छी बातें आपको बताते हैं, उनके उनको भी तो सुने। था पिछले दो तीन महीनों से मेरे बारे में और लेके आओ मेरे लिए और बोलो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं अपने देश के लिए हूँ, देश के लिए काम करूंगी, अपने लोगों के लिए काम करूंगी और मुझे गर्व है मैं भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता हूँ। मैं ये जो कमेंट्स है, कुछ लोग उल्टा सीधा भी बोल रहे हैं, मैं जवाब देने पे आऊँ तो मैं ऐसे ऐसे जवाब दूंगी ना कि आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन मैं नहीं कहना चाहती, मैं सीधे तरीके से अपनी बात रख रही हूँ अभी, तो इसको समझिए जरा। मैं नहीं चाहती कि आप लोग गलत बोल रहे हैं वैसे ही जवाब दो, जवाब देना आता है मुझे भी। घना ही खून खोला है ना, तो जैसे बॉर्डर पे हमारे लोग सेवा कर रहे हैं ना, गोलियां खा रहे हैं, चले जाओ वहां पे, अपने परिवारों से भी भेजो। मेरे यहाँ तो चार पुश्तों से आर्मी में है लोग, मेरे रिश्तेदार अभी भी आर्मी में हैं, काम करते हैं। खून ज़्यादा उबाल मार रहा हो ना तो वहाँ पे काम करो, और अफगानियों अफगानिस्तान में चले जाओ, तालिबानियों का मुकाबला करो, उन लोगों को थोड़ी सी मदद मिल जाएगी, ज़्यादा खून खोल रहा है तो। अपने ही प्रदेश में अपने प्रदेश के लोगों पे, अपने भाइयों पे वार करते हो, अपने लोगों को नुकसान पहुंचाते हो, यही है आपकी शराफत। हरियाणा व्यापारी क्या हरियाणा का हिस्सा नहीं है? दूसरे लोग जो हैं वो काम करने वाले, वो हरियाणा का हिस्सा नहीं है? उनके प्रति आपकी जिम्मेदारी नहीं है? सिर्फ अपनी अपनी सोचोगे? बार बार एक ही बात कह देते हैं, अन्न उगाते हैं, खाना खिलाते हैं सबको, फ्री में नहीं खिलाते हो, सब कोई अपना खाता है, पड़ोसी को भी नहीं देते हो, पड़ोसी को। हर कोई अपना खाना खुद कमाता है। कितना दान करते हो?